Hello friends, chapter 7 से example 8 करेंगे। Find the cube root of 17576 through estimation. इस नंबर का आपको क्यूब रूट निकालना है और क्यूब रूट निकालना है एस्टिमेशन मेथड से, यानी प्राइम फैक्टर का यूज नहीं करना है आपको, सिर्फ एस्टिमेशन मेथड लगाकर और इसका क्यूब रूट निकालना है। तो स्टेप समझिए कैसे करते हैं हम एस्टिमेशन से क्यूब रूट फाइंड कैसे करते हैं वो देखिए। सबसे पहले जो भी आपके पास नंबर है उसके आप पेयर बनाएंगे डिजिट्स के, और पेयर बनते हैं पीछे से तीन तीन डिजिट के। जैसे पीछे के मैंने ये तीन डिजिट उठाए और इनका एक पेयर बना लिया, आगे सिर्फ ये दो ही बचे हैं तो यही मेरा पेयर हो गया। अब ये जो पहला पेयर है आपका पीछे से, इसके वंस प्लेस को देखिए, वंस प्लेस है यहाँ पे सिक्स। अब सिक्स आपको ये देखना है कि किसके क्यूब में वंस प्लेस पे सिक्स आता है। तो मैंने यहाँ पे वन से लेके टेन तक के ये क्यूब्स लिखे हुए हैं, तो पीछे सिक्स आ रहा है सिक्स के क्यूब में। सिक्स का जो क्यूब होता है उसमें पीछे वंस प्लेस पे सिक्स आता है, तो इसका जो पीछे का डिजिट है वो हमको पता चल गया कि वो सिक्स होगा। यानी जो इसका वंस प्लेस होगा ना, वंस प्लेस के ऊपर जो डिजिट होगा वो तो पक्का पक्का सिक्स होगा। अभी हमें आगे का पता चलाना है, तो आगे का पता चलेगा अगले पेयर से। यहां आप देख रहे हो सेवनटीन, ये जो सेवनटीन नंबर है, ये सेवनटीन नंबर आपको यहां पे क्यूब में देखना है कि ये किन नंबरों के बीच में आता है। तो एट के और ट्वेंटी सेवन के बीच में आता है सेवनटीन। अब इनके वो नंबर देख लेते हैं जिनका ये क्यूब है, वो है टू और थ्री। तो मैं इसे ऐसे दिखा रहा हूं आपको कि टू का क्यूब और थ्री के क्यूब के बीच में आता है सेवनटीन। अब इनमें से आपको वो ले लेना है जो छोटा वाला है। छोटा कौन है? टू है, और टू के अंदर वंस प्लेस में क्या है? टू ही है। टू तो एक वन डिजिट नंबर है ना, तो इसके वंस प्लेस में क्या है? टू ही है। It means इसका जो टेंस प्लेस पे आने वाला नंबर वो टू है। बस इसी तरह से आप किसी भी नंबर का क्यूब रूट फाइंड कर सकते हैं एस्टिमेशन मेथड से। तो इस नंबर का क्यूब रूट बन गया है ट्वेंटी सिक्स। क्वेश्चन खत्म।